दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर नई सूची के बारे में। साथ ही हम बात करेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर नई सूची के साथ साथ खाली होने वाले पदों के बारे में, इसके साथ ही नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन के बारे में, क्योंकि आप जानते हैं कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर जो भी अपडेट होती है वो आपको Online Adda For Study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक दी जाती है और इस वीडियो में भी आप सभी को वही दी जाएगी। साथ ही हम बात करेंगे यूपीटीईटी विज्ञापन, इसके अलावा एडिट जूनियर के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारियों की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। शुरुआत करते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की जो चयन सूची जारी की गई थी 1 जून 2020 को, उसको पूरे तरीके से रद्द कर दिया गया है कोर्ट के माध्यम से और सरकार को आदेश दिया गया है कि वो नई चयन सूची बनाएं। नई चयन सूची के अंदर वो तमाम गलतियों को सुधारा जाए जो कि पुरानी चयन सूची के अंदर की गई है। चाहे अगर बात की जाए ट्रांसपेरेंसी के बारे में या फिर अगर बात की जाए क्वालिटी गुणांक के बारे में, जिसको हिंदी में आप गुणांक कहते हैं, क्वालिटी पॉइंट्स आप उसको अंग्रेजी में बोलते हैं, उन तमाम चीज़ों को यहाँ से स्पष्ट किया जाए। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें। लेकिन सबसे बड़ा सवाल देखने के लिए मिल रहा था कि जो नई चयन सूची जारी की जाएगी उसके अंदर क्या-क्या बदलाव आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे। सबसे बड़ा जो बदलाव देखने के लिए मिलेगा वो ये होगा कि जो पुरानी चयन सूची जारी की गई थी उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें स्पष्ट नहीं की गई थी, जैसे कि एक अभ्यर्थी की पूरी जानकारी कि वो उसके नंबर कितने थे सुपर टीईटी के अंदर, टोटल उसका गुणांक कितना बना, उसकी कैटेगरी क्या थी और किस आधार पर यहाँ पर उसका चयन किया गया, जिससे पता चल सके कि सही अभ्यर्थी का चयन हुआ है और उसके असली में इतने ही नंबर थे। दूसरा सबसे बड़ी चीज़ ये भी देखने के लिए मिली थी कि जो चयन सूची जारी की गई थी उसके अंदर आरक्षण नियमों का पालन नहीं किया गया था। उन तमाम आरक्षण नियमों का पालन करते हुए सरकार नई चयन सूची बनाएगी। लेकिन आप सभी को ध्यान ये भी रखना है कि जब नई चयन सूची बनाई जाएगी तो बहुत सारे आपको बदलाव भी देखने के लिए मिलेंगे। जैसे कि उदाहरण के तौर पे जब नई चयन सूची बनेगी तो यहाँ से कुछ पुराने अभ्यर्थी पुरानी चयन सूची के आधार पर बाहर होंगे और कुछ नए अभ्यर्थियों को यहाँ से एंट्री मिलेगी। और जब यहाँ पे एंट्री मिलेगी तो इसके अंदर कट ऑफ में आप सभी को बदलाव भी देखने के लिए मिलेगा। सुनकर आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा लेकिन आपको बदलाव देखने के लिए मिलेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि सुपर टीईटी उनहत्तर हज़ार के अंदर आपकी दो कट ऑफ देखने के लिए मिली थी। पहली कट ऑफ तो आप सभी की ये थी कि भाई साठ पैंसठ आपको देखने के लिए मिला था और दूसरी कट ऑफ वो थी जब आप उनहत्तर हज़ार पदों के लिए चयन आपका किया गया था। मतलब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर जितने अभ्यर्थी चयनित हुए थे उसके बाद एक और कट ऑफ आपको देखने के लिए मिली थी।
साठ पैंसठ तो सिर्फ क्वालिफिकेशन मार्क्स रखे गए थे कि भाई अगर आपके इतने हैं तो आपको चयन में सम्मिलित किया जाएगा, मतलब कि नब्बे सतानवे नंबर हैं तभी आपको शामिल किया गया था। लेकिन एक लाख छियालीस हज़ार में से उन्हीं को चुना गया था जिनके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर थे, और सबसे अंत में जिनके नंबर थे उनकी कट ऑफ यहाँ से रख दी गई थी। हर भर्ती में ऐसा होता है। तो ऐसे ही यहाँ पे आप सभी की कट ऑफ देखने के लिए मिलेगी और उस कट ऑफ में भी आपको बदलाव देखने के लिए मिलेगा जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी में, क्योंकि यहाँ पे कुछ नए अभ्यर्थी चयनित होंगे और जो आरक्षण नियमों के चलते बाहर हो गए थे अब उनको अंदर लाया जाएगा, और जो अंदर पहले से उनको बाहर किया जाएगा कि नहीं ये फैसला सरकार बाद में करेगी, तीन महीने के बाद जब नई चयन सूची जारी की जाएगी। और इस बात में कोई दो राय नहीं है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर जब सरकार नई मेरिट लिस्ट बनाती है तो उसमें निश्चित तौर पर हज़ारों जो पद हैं वो खाली होंगे और उन हज़ारों पदों पर नए अभ्यर्थी चयनित भी होंगे। लेकिन ये डिपेंड करेगा सरकार के ऊपर कि सरकार इस मुद्दे को लेकर आगे क्या करती है। क्या वो इसी कोर्ट के आदेश का अनुपालन में नई चयन सूची बनाना शुरू कर देती है या फिर वो इस मुद्दे को लेकर डबल बेंच जाते हैं। अगर सरकार नहीं बनाती है तो अभ्यर्थी डबल बेंच चले जाएंगे, और अगर अभ्यर्थी डबल बेंच नहीं जाते हैं और सरकार बना देती है तो हो सकता है जो चयनित अभ्यर्थी हैं वो डबल बेंच चले जाएं। समझ रहे हो ना, क्योंकि यहाँ पर तीन अलग अलग प्रकार के अभ्यर्थी हैं। एक वो जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से बाहर बैठे हुए हैं, वो चाहते हैं उनको नौकरी मिले, वो तो पहले से ही डबल बेंच जाएंगे अगर सरकार पालन नहीं करती है। अगर सरकार पालन करती है तो जो पहले से चयनित हैं अपनी नौकरी को बचाने के लिए डबल बेंच चले जाएंगे, और अगर सरकार डबल बेंच चली गई तो आप सभी जानते हैं कि सभी को डबल बेंच आना ही पड़ेगा। मिला जुला कर मामला ये है कि कैसे भी करिए अब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती डबल बेंच भी जाएगी और हो सकता है कि supreme court तक जाए और वहाँ से जो भी डिसीजन आने के बाद ये मुद्दा फाइनल हो पाएगा। लेकिन अगर सरकार नियमों का पालन करती है तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर फिर से आपको बड़ा बदलाव देखने के लिए मिलेगा, जिसमें आपकी मेन कट ऑफ में बदलाव भी होगा, क्योंकि कुछ अभ्यर्थी नहीं आने वाले हैं और कुछ जो पहले से चयनित है बाहर होने वाले हैं। और अगर ऐसा होगा तो हज़ारों जो पद हैं वो भी आपके खाली होने वाले हैं नई मेरिट लिस्ट के अंदर। लेकिन डिपेंड सरकार पे करता है कि सरकार इस ऑर्डर को फॉलो करेगी कि नहीं। आपकी राय क्या है, आपको क्या लगता है, क्या सरकार फॉलो करेगी या डबल बेंच जाएगी? कमेंट करके अवश्य बताएं। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों पर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में। अभी कल एक वीडियो आप सभी के लिए मैंने बनाया था स्पष्टीकरण को लेकर, जिसमें एक ट्वीट वायरल होता हुआ दिखाई दिया था इक्यावन हज़ार पदों के बारे में। दावा किया जा रहा था कि ये ट्वीट बेसिक शिक्षा विभाग के माध्यम से किया गया है और बताया जा रहा था कि जल्द ही सरकार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करेगी जुलाई के अंदर। हालांकि मैंने उसके अंदर आप सभी को बताया था कि जो अधिकारियों से मुझे जानकारी मिली है उसके मुताबिक ऐसी कोई भी अपडेट नहीं है और ना ही ऐसी भर्ती को लेकर कोई जानकारी है। लेकिन आज की तारीख में अगर बात की जाए PNP सचिव क्या कहते हैं इस मुद्दे को लेकर, वो आप सभी यहाँ से सुन सकते हैं।
क्योंकि यहाँ पे सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी से जानकारी मांगी गई नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती, इसके अलावा UPTET के विज्ञापन के बारे में, क्योंकि UPTET को लेकर भी आए दिन कई न्यूज़ वेबसाइट्स के माध्यम से बताया जाता है कि UPTET आने वाला है, UPTET आने वाला है। इसको लेकर PNP सचिव क्या कहते हैं, पहले आप यहाँ से सुनिए।
इस समय हम उपस्थित हैं परीक्षा नियामक परिसर में। सबसे पहली चीज UPTET, UPTET अभी कोई क्लियर नहीं है कि कब होगा। एक तरफ माननीय मुख्यमंत्री जी और महानिदेशक जी कहते हैं कि नया आयोग का गठन होगा तब UPTET और नई शिक्षक भर्ती होगा। दूसरा आयोग का ना पता है ना ही कोई शिक्षक भर्ती का पता है। अभी हाल ही में एक बेसिक विभाग के एक ट्विटर वेरीफाइड ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट हुआ जिसमें बताया गया कि नई शिक्षक भर्ती जुलाई से होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है साथियों। किसी भी ट्विटर हैंडल से विभाग के द्वारा भी कोई ट्वीट नहीं हुआ जो शिक्षक भर्ती पर कहा जा सके कि शिक्षक भर्ती आ रही है। और दूसरी चीज, UPTET 2023 बामुश्किल हो जाए ये बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि UPTET की ना अभी कोई तैयारी विभाग कर रहा है ना कोई अभी होने वाला है। UPTET समथिंग आपका पहुंचेगा 2023 लास्ट, या हमको लगता है 2023 भी 22 सत्र की तरह खाली जाए और UPTET विभाग और आयोग ना करा पाए, क्योंकि एक प्रश्न एक सवाल के आगे सारा कार्य रुका हुआ है, जिसमें शिक्षा सेवा चयन आयोग का जो गठन के बारे में माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा था, उसके वजह से कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि अभी आयोग का गठन दूर दूर तक नहीं दिख रहा है और बहुत सारे बेसिक विभाग में पद खाली होने के बाद भी सरकार पद निकालने के लिए अभी कोई भी विचार नहीं है। तो पहली चीज आप एकदम क्लियर हो जाइए कि UPTET आपका बामुश्किल 2023 में हो जाए एक बड़ी बात होगी, क्योंकि बिना शिक्षा आयोग का गठन से पहले UPTET नहीं होगा और आयोग का गठन अभी कुछ निश्चित नहीं है कि आपका कब हो। तो इस चीज को आप एकदम कंफर्म मान लीजिए कि UPTET नहीं होना। दूसरी चीज शिक्षक भर्ती, कि शिक्षक भर्ती पे आप जो दिमाग में उपापोह चल रही है कि शिक्षक भर्ती आने की कगार है, तो आपको मैं अभी बता दे रहा हूं कि अभी बेसिक विभाग में प्राथमिक शिक्षक भर्ती पे कोई भी कार्य नहीं हो रहा है और।
तो ये तो बात हो गई नई प्राइमरी, इसके अलावा यूपीटीईटी के बारे में। चलिए बात कर लेते हैं एडेड जूनियर को लेकर। एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के बारे में एक बार फिर से आज अधिकारियों से जानकारी मांगी गई और मैं कह सकता हूं कि एडेड जूनियर के लिए अच्छी खबर भी है और थोड़ी सी बुरी खबर भी कह सकते हैं। एडेड जूनियर को लेकर इसके अलावा और भी पुरानी भर्तियों को लेकर शासन के माध्यम से हाल ही में निर्देशित किया गया था कि जो पुरानी भर्ती लटकी है बेसिक शिक्षा विभाग की, उनको पूरा किया जाए। इसके क्रम में उन्होंने उनहत्तर हज़ार को लेकर एक मामला क्लियर किया था, उत्तर कुंजी का भी क्लियर करने की कोशिश थी, लेकिन इसी बीच एडेड जूनियर को लेकर भी दिशा निर्देश प्राप्त हुए थे। एडेड जूनियर पर काम शुरू होता उससे पहले उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का ऑर्डर आ गया। आज अधिकारियों से जब मुलाकात हुई तो उन्होंने बताया कि वर्तमान में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के आए हुए ऑर्डर को लेकर विचार किया जा रहा है और उस ऑर्डर के आधार पर सरकार का अगला निर्णय क्या होगा इसको लेकर भी विचार किया जा रहा है। मतलब ये कह सकते हैं कि आने वाले कुछ दिन अब विभाग उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पर फोकस करेगा कि जो ऑर्डर दिया गया उसके मुताबिक अगला कदम क्या होना चाहिए और उसके बाद में एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर कोई काम हो सकता है। मतलब दोनों साइड से एडेड जूनियर वाले अभ्यर्थी पिसते हुए दिखाई दे रहे हैं। जैसे तैसे तो पुरानी भर्तियों पर फोकस शुरू हुआ था, तभी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती ने एंट्री मार ली। अब अधिकारियों का कहना है कि अगर सरकार डबल बेंच जाएगी तो उसके बाद एडेड जूनियर प्रोसेस शुरू हो सकता है और अगर उनहत्तर हज़ार की लिस्ट रिवाइज होती है, अगर अधिकारी शुरू कर देते इस पर काम, तो फिर एडेड जूनियर को और इंतज़ार करना पड़ेगा। अभी की जो जानकारी है वो यही है। जैसी कोई अगली जानकारी निकलेगी तो मैं आपको हमेशा वही दूंगा जो ऑथेंटिक होगी। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.